दोस्तों, यदि आपके पास एक पुराना laptop है और वो laptop चल नहीं रही है लेकिन उसका डिस्प्ले सही है, तो आप किस तरीके से उस डिस्प्ले के जरिए एक Android TV बना सकते हो अपने घर पे ही, तो आज की इस वीडियो आपके लिए है, क्योंकि इस वीडियो के अंदर आपको पूरा प्रैक्टिकली दिखाऊंगा कि किस तरीके से एक laptop का डिस्प्ले के जरिए Android TV बनाया जाता है, वो भी पोर्टेबल। आपका जो खर्च होगा लगभग, अगर आप नॉर्मल टीवी बनाओगे तो 1500 से 1700 रुपीज़ खर्चा होगा, लेकिन अगर आप एक Android TV बनाओगे तो आपका लगभग तीन से चार हज़ार रुपीज़ खर्च होंगे। तो इसके लिए जो भी स्टेप्स होंगे सभी कुछ आपको इस वीडियो के अंदर स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। तो इस काम को अंजाम देने के लिए मैं इस्तेमाल करने वाला हूं इस laptop का screen को। सबसे पहले आपको laptop से screen को बाहर निकालना पड़ेगा। इसके लिए जो आपको चीज़ें ध्यान में रखने पड़ेंगे, देखिए सभी laptop का डिस्प्ले के अंदर सभी अलग-अलग तरीके से लगाया जाता है। किसी के अंदर आपको यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ जैक देखने को मिलेंगे, किसी में आपको स्क्रूज देखने को मिलेंगे। तो आपके हिसाब से देखना होगा कि आपके laptop के अंदर स्क्रू लगा हुआ है या वो जैक के जरिए लगा हुआ है। सिंपली आपको इसको खोल लेना है बहुत ही सावधानी से, और उसके बाद आपको laptop का जो screen है इसको बाहर निकाल लेना पड़ेगा। और निकलते समय आपको एक चीज़ ध्यान में रखना होगा कि नीचे जो है आपको एल बी डी एस कनेक्टर जो लगा होता है, तो आपको एल बी डी एस कनेक्टर को बहुत ही सावधानी के साथ ही आपको निकालना पड़ेगा, नहीं तो आपका जो जैक है वो ख़राब हो जाने जाएंगे। तो देखिए हमने इस laptop से डिस्प्ले को बाहर निकाल लिया हूँ और देखिए यहाँ पे ये एल बी डी एस जैक लगा हुआ है। और ये जो हमारा laptop है एक ख़राब laptop है, इसका मदरबोर्ड जो है डेड हो चुका है, तो अब हमें इसका कोई भी ज़रूरत नहीं है। हमें सिर्फ इस पैनल का ज़रूरत था जो कि हम इसको Android TV में आपको बदल के दिखाऊंगा। तो हमको तो मिल गया है एक डिस्प्ले, जिस डिस्प्ले को हम टीवी में कन्वर्ट करेंगे। तो टीवी में कन्वर्ट करने के लिए आपको दो तीन चीज़ें ज़रूरत पड़ेगी। सबसे पहले यहाँ पे देख लीजिए कि आपके पैनल के अंदर बैकलाइट जो है पहले से लगा हुआ है या नहीं, या बैकलाइट ड्राइवर जो सेक्शन होता है वो पहले से ही अवेलेबल है या नहीं। इस पैनल के अंदर देखिए पहले से ही बैकलाइट जो ड्राइवर सेक्शन है यहाँ पे इनबिल्ट दिया हुआ है। इसका मतलब यह है कि इस पैनल को टीवी में कन्वर्ट करने के लिए हमें अलग से कोई भी बैकलाइट ड्राइवर लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। उसके बाद हमें ये देखना है कि इसके अंदर कितने पिन्स का जो है एल बी डी एस कनेक्टर लगा हुआ है, उसी के हिसाब से हमें एक एल बी डी एस केबल को भी लेना पड़ेगा। यहाँ पर देख सकते हो कि इस पैनल के अंदर एक 40 पिन का एल बी डी एस कनेक्टर लगा हुआ है। तो इस पैनल को हमारे Android TV मदरबोर्ड के साथ कनेक्शन करने के लिए हमें इस प्रकार के एक एल बी डी एस केबल की ज़रूरत पड़ेगी। और आपको इस वीडियो के अंदर जितने भी टूल्स और जितने भी पार्ट्स की बात करेंगे सब कुछ हमारे वेबसाइट से मिल जाएंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, बेस्ट बाय लिंक, यानी कि इससे सस्ता में आपको कहीं पे भी नहीं मिलेंगे। तो देखिए हमारा ये एल बी डी एस केबल हो गया। उसके बाद हमें ज़रूरत पड़ेगी एक एंड्रॉयड मदरबोर्ड। ये एंड्रॉयड मदरबोर्ड किस पैनल के अंदर सपोर्ट करेगा ये अच्छे से जान लीजिए, नहीं तो आपका पैसा जो है बर्बाद हो जाएगा। सबसे पहले आपको क्या करना होगा, आपका जो पैनल है पैनल का नंबर यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा, इस पैनल का नंबर है N one five six B six. तो इस पैनल का जो रेजुलेशन है तेरह सौ छियासठ इंटू सात सौ अड़सठ। तो आपको सबसे पहले आपका पैनल का रेजुलेशन जानना होगा। और ये जो हमारा एंड्रॉयड मदरबोर्ड है, जिस मदरबोर्ड का नंबर है, आपको हमको बता देता हूँ कि S three six eight A one point five, ये मदरबोर्ड उसी पैनल के अंदर सपोर्ट करेगा जिस पैनल का रेजुलेशन तेरह सौ छियासठ इंटू सात सौ अड़सठ और उन्नीस बीस दस अस्सी, यानी कि एच डी और फुल एच डी, सिर्फ और सिर्फ ये दोनों पैनल के ही अंदर ही ये हमारा मदरबोर्ड सपोर्ट करेगा। अगर आपके laptop का पैनल के अंदर रेजुलेशन कुछ दूसरा हो तो आपका ये मदरबोर्ड सपोर्ट नहीं करेगा। ये चीज़ आप ध्यान में रखिएगा, नहीं तो आपका पैसा जो बर्बाद हो सकता है। तो उस समय आपके पास एक ही ऑप्शन बचता है कि इसको आप नॉर्मल टीवी में कन्वर्ट कर सकते हो। नॉर्मल टीवी के लिए आपके पैनल के अंदर कोई भी रेजुलेशन हो, सब कुछ आपको सेट हो जाएगा। उसके लिए आपको जो मदरबोर्ड जरूरत होगी वो यू इलेवन पॉइंट टू जो मदरबोर्ड है वो भी हमारे वेबसाइट पर मिल जाएंगे, आप जाके परचेस कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों, हमारा ये एल बी डी एस केबल हो गया और उसके बाद मदरबोर्ड भी हो गया। उसके बाद हमें ज़रूरत पड़ेगी एक पावर एडाप्टर की। ये जो पावर एडाप्टर है ये 12 वोल्ट एंड 5 एम्पेयर का है। तो आप यहाँ पे मिनिमम 3 एम्पेयर का पावर एडाप्टर लगा सकते हो और पावर एडाप्टर परचेज करने का भी लिंक आपको हमारे वेबसाइट से ही मिल जाएंगे। तो ये जो तीन चीज़ें आपको ज़रूरत पड़ेगी इस पैनल को टीवी में कन्वर्ट करने के लिए। और एक बात दोस्तों, जब भी आप इस मदरबोर्ड को परचेस करोगे तो मदरबोर्ड के साथ साथ आपको रिमोट भी मिलेंगे, इसलिए आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है कि हमारे इस मदरबोर्ड को ऑपरेट कैसे करेंगे। तो इस तरीके आपको रिमोट मिल जाएंगे और एक आपको स्मार्ट रिमोट भी मिलेंगे। तो दोनों रिमोट मिलेगा स्मार्ट बोर्ड के साथ। अगर आप नॉर्मल यूनिवर्सल बोर्ड परचेस कर रहे हो तो उसके साथ आपको एक ही रिमोट मिलेंगे। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको दिखाता हूँ कि इसका कनेक्शन कैसे करना है। और मैंने आप लोगों को पहले ही इस वीडियो के शुरुआत में एक चीज़ें बताया था कि अगर आपके पैनल के अंदर पहले से ही बैकलाइट ड्राइवर सेक्शन लगा हुआ हो तो आपको कोई भी ड्राइवर लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन अगर आपके पैनल के अंदर पहले से बैकलाइट ड्राइवर लगा नहीं हुआ है तो आपको अलग से बैकलाइट ड्राइवर लगाना पड़ेगा, वो भी आपको हमारे वेबसाइट से मिल जाएंगे। तो दोस्तों, इसके और भी अच्छे से जानकारी के लिए आप हमारे वेबसाइट को विजिट कर सकते हो। मैं वहाँ पे विस्तार से इंग्लिश में लिख कर रखा हूँ कि किस तरीके से एक पुराना laptop का डिस्प्ले को एंड्रॉयड या नॉर्मल टीवी में कैसे कन्वर्ट किया जाता है, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के जरिए मैंने लिख के रखा हूँ। तो हमारा जो सबसे पहला काम है वो एल बी डी एस कनेक्शन को करना है। तो इस पैनल के लिए मैंने इस एल बी डी एस केबल को लिया हूँ क्योंकि ये परफेक्ट मैचिंग हमारा हो रहा है, तो हमको इस तरीके से यहाँ पे लगा देना है। परफेक्ट लग गया है। और इस साइड देख रहे होंगे ये हमारा जाएगा यूनिवर्सल मदरबोर्ड में। अगर आप एंड्रॉयड मदरबोर्ड परचेस कर रहे हो तो इस जगह पे लगेगा, इस जगह पे। और ये जो हमारा देख सकते हो कनेक्टर है, ये बैकलाइट को जलाने के लिए आपको 12 वोल्ट की जरूरत पड़ेगी। तो इस जगह को आपको लगाना पड़ेगा यहाँ पर। देखिए पहले से सब कुछ जाग दिया हुआ है, या इस जगह पे आपको लगाना पड़ेगा। देखिए ये जो हमारा कनेक्टर है यहाँ पे एक रेड डॉट दिया हुआ है, रेड डॉट।
तो इस रेड डॉट आपको उसी पर ही जाएगा। इस मदरबोर्ड के अंदर भी एक डॉट दिया हुआ है, देखिए इस साइड हमारा पावर सप्लाई है। अगर फिर भी आपको पता नहीं चल रहा है कि इस जैक को हमें किस साइड पोलैरिटी हमें लगाना पड़ेगा, तो पीछे लिखा हुआ है वीसीसी। वीसीसी का मतलब यहाँ पे जो रेड वायर दिख रहे होंगे ये हमारा वीसीसी। तो इसको आप लगाना पड़ेगा कुछ इस तरीके से। ये देखिए लग गया है, तो हमारा एल का कनेक्शन हो चुका है। और अब हमें बैकलाइट का कनेक्शन हमें यहाँ पे इस तरीके से कर देना है। तो आप बताते हैं दोस्तों सबसे महत्वपूर्ण बात कि यहाँ पे जंपर दिया हुआ है। देखिए यहाँ पे जंपर दिया हुआ है, यहाँ पे आपको 3.3 वोल्ट, 12 वोल्ट एंड 5 वोल्ट के लिए जंपर दिया हुआ है। अगर आपका पैनल 3.3 वोल्ट का हो तो आपको देखना होगा कि कहाँ पे 3.3 वोल्ट लिखा हुआ है। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे 3.3 वोल्ट लिखा हुआ है। हमारा ये जो पैनल है वो कितने वोल्टेज का पैनल है सबसे पहले आपको डेटा सेट में देखना पड़ेगा, नहीं तो अगर आप 3.3 वोल्ट पैनल के अंदर 5 वोल्ट दे दिया, एक सेकंड के अंदर आपका पैनल खराब हो जाएंगे। इसीलिए सबसे पहले आपको वोल्टेज को चेक करना पड़ेगा। तो मैंने दो तीन वीडियो डाल के रखा हूँ कि किस तरीके से किसी भी पैनल का डेटा सेट को डाउनलोड किया जाता है। सिर्फ यूट्यूब पे जाके सर्च कीजिए how to download panel data set by Deep Electronics, आपको हमारा वीडियो मिल जाएंगे जहां पे आपको विस्तार से बता के रखा हूँ किस तरीके से किसी भी LCD LED TV panel का डेटा सेट को डाउनलोड किया जाता है। उसके बाद उस डेटा सेट के अंदर आपका पैनल वोल्टेज देखने को मिल जाएंगे। उसी के हिसाब से आपको इस जगह पे पैनल वोल्टेज को सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो हमारा पैनल वोल्टेज भी सिलेक्ट हो चुका है और हमने इस जगह पे सब कुछ कनेक्शन कर दिया हूँ। तो जब आप नया मदरबोर्ड परचेस करोगे दोस्तों तो उस समय आपको ये जो की का बटन है और ये जो हमारा सेंसर का पैनल है, इस पैनल को आपको मैचिंग कराना पड़ेगा, क्योंकि जब आप नया मदरबोर्ड परचेस करते हो उस समय ये मैचिंग किया हुआ नहीं रहता है, तो हमें अलग से मैचिंग करना पड़ता है। तो इसके ऊपर भी वीडियो आपको मिल जाएंगे, क्योंकि ये जो प्रोसेस है काफ़ी लंबा होता है, इसलिए मैंने पहले ही एक एक करके वीडियो बना के रखा हूँ सबके ऊपर। तो जाके आप चेकआउट कर सकते हो किसी भी laptop पैनल को टीवी में कन्वर्ट करने के लिए। यहाँ पे देखिए हमने ये लगा दिया हूँ। अब बारी आते हैं इसके अंदर पावर देने का। इस पावर अडाप्टर से भी हम इसके अंदर पावर दे सकता हूँ, या अगर आपके पास पहले से ही कोई 12 वोल्ट और मिनिमम 3 एम्पियर का पावर अडाप्टर है तो आप इसके अंदर पावर दे सकते हो। तो मैं अभी फ़िलहाल इसको मैं इस्तेमाल नहीं करूँगा, क्योंकि मेरे पास जो बेंच पावर सप्लाई है उस पावर सप्लाई के ज़रिए मैं यहाँ पे पावर बोर्ड दूंगा। तो चलिए मैं इसको यहाँ पे घुमा लेता हूँ। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे इंडिकेटर दिया हुआ है, तो इंडिकेटर को दिखाने के लिए मैं इसको इस जगह पे रखता हूँ ताकि आपको यहाँ पे इंडिकेटर दिखने को मिले। तो चलिए मैं इसको यहाँ इसके अंदर पावर दे रहा हूँ। यहाँ पे पावर दे दिया, यहाँ पे देखिए इंडिकेटर जल गया है। तो अभी जो है ये स्टैंड बाई मोड पे है, ये रेड एलईडी जल रहा है, आपको दिख रहा होगा रेड एलईडी जल रहा है। तो मैं क्या करूँगा, इसके अंदर रिमोट के जरिए स्टैंड बाई से रिलीज करूँगा। चलिए स्टैंड बाई से रिलीज करेंगे इस रिमोट के जरिए। तो मैंने इसको प्रेस किया और प्रेस करने के बाद आपको लगभग कुछ देर वेट करना पड़ेगा, लगभग आपको एक मिनट तक आपको वेट करना पड़ेगा, नहीं तो ये स्टैंड बाई से रिलीज नहीं होगा।
देखिए हमारा बोर्ड जो है स्टैंड बाय से रिलीज हो चुका है और हमारे डिस्प्ले पर स्मार्ट टीवी लिखा आ चुका है। जैसे कि आप देख सकते हो स्मार्ट टीवी लिखा आ चुका है यहाँ पे देखिए, यानी कि हमारे जो पैनल है वो टीवी में कन्वर्ट हो चुका है, वो भी Android TV. देख सकते हो Android TV में कन्वर्ट हो चुका है। और दोस्तों आपका पैनल का रेजुलेशन अगर फुल एच डी हो यानी कि तेरह सौ छियासठ इंटू सात सौ अड़सठ, तो आपको एक चीज़ करना पड़ेगा कि रिमोट कोड के जरिए आपको पैनल का मैचिंग कराना पड़ेगा। देखिए हमारा पैनल के अंदर अभी जो है यहाँ पे सही से पिक्चर नहीं दिखाई दे रहा है, इसका जो एल बी डी एस टाइप है वो चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि अभी जो इसके अंदर L B D S type है सिलेक्ट किया हुआ है ये हमारे पैनल के साथ मैच नहीं कर रहा है, तो हमें इसको चेंज करना पड़ेगा। इसके लिए हमें जाना पड़ेगा सर्विस मेनू में। तो सर्विस मेनू में जाने के लिए हमें रिमोट के अंदर source plus eight one five press करना पड़ेगा। तो सोर्स एट वन फाइव, देखिए हमारा सर्विस मेनू ओपन हो चुका है। और सर्विस मेनू ओपन करने के बाद आपको आना पड़ेगा पैनल सेटिंग के अंदर। चलिए हम चलते हैं पैनल सेटिंग के अंदर। हमने आ गया पैनल सेटिंग में, ओके ओके कर दिया। ओके करने के बाद यहाँ पे देखिए L B D S type, यहाँ पे L B D S type eight bit T I on लिखा हुआ है। तो यहाँ पे आने के बाद हमें इसको चेंज करना पड़ेगा। देखिए जैसे ही हमने चेंज किया और हमारा पिक्चर बिल्कुल सही सलामत सही आ चुका है। तो हम अब करेंगे एग्जिट, फिर से करेंगे एग्जिट, और आप देखिए ये हमारा स्मार्ट टीवी बन चुका है। अब इसके अंदर कोई भी यूट्यूब वगैरह सब कुछ चला सकते हो, वो भी मैं आपको चला के दिखाता हूँ। मैं यहाँ पे देखिए रिमोट के अंदर यूट्यूब लिखा हुआ है, तो सिंपली मैं इस यूट्यूब पे क्लिक करूंगा। देखिए ये डायरेक्टली यूट्यूब पे आ चुका है। लेकिन दोस्तों आपके उससे पहले इसको अपने वाईफाई के साथ कनेक्शन कराना पड़ेगा। तो चलिए हम चलते हैं वाईफाई कनेक्शन कराने के लिए। तो ओपन नेटवर्क पे हम गया और जाने के बाद हम गया सेटिंग्स पर। चलिए सेटिंग्स पर गया और सेटिंग्स पर जाने के बाद आपको यहाँ पे वाईफाई सेटिंग देखने को मिलेगा। तो हमारा जो दुकान का जो वाईफाई है मैं उसको सिलेक्ट करूँगा पासवर्ड देने के बाद। यहाँ पे पासवर्ड दे देता हूँ मेरा जो, तो मैं पासवर्ड को एंटर कर दिया हूँ और अब हम करेंगे नेक्स्ट। और नेक्स्ट करने के बाद हमारा जो वाईफाई है इसके अंदर कनेक्शन कंप्लीट हो जाएंगे। चलिए देखते हैं कि कितना टाइम लेता है। देखिए कनेक्टेड सक्सेसफुली। और अब हम इसके अंदर यूट्यूब को प्रेस करेंगे डायरेक्टली। देखिए हमने यूट्यूब को प्रेस किया और ये हमारा यूट्यूब ओपन हो चुका है। तो हमारा ये वीडियो को आपको एक बार प्ले करके दिखाता हूँ कि वीडियो इसके अंदर चलता है या नहीं। उससे पहले दोस्तों आपको और एक चीज़ करना पड़ेगा, इसके अंदर आपको स्पीकर्स का कनेक्शन करना पड़ेगा। तो अगर आपके पास होम थिएटर है तो आप यहाँ से डायरेक्टली लगा के आप ये, ये जो जैक है इस जैक के जरिए आप होम थिएटर के साथ कनेक्शन करके आप इसका साउंड सुन सकते हो। लेकिन अगर आप कंप्लीट एलईडी बनाना चाहते हो तो इसके जरिए आप जो हमारा स्पीकर्स आते हैं वो भी आप लगा सकते हो। दोस्तों मैंने स्पीकर्स का कनेक्शन कर दिया हूँ, यानी कि एक एक्सटर्नल स्पीकर लगाया हूँ मैं इसके अंदर। ये जो जैक आप देख रहे होंगे इस जैक के अंदर मैंने इस स्पीकर को कनेक्शन किया हूँ। अगर आपके पास होम थिएटर है वो भी आप लगा सकते हो, या अगर आप स्पीकर्स लगाना चाहते हो डायरेक्टली तो इस जगह पर आप लगा सकते हो। यहाँ पे देखिए जैक दिया हुआ है इस जगह पे, तो यहाँ पे आप डायरेक्टली दो स्पीकर्स को लगा सकते हो, लेफ्ट एंड राइट। तो चलिए अब आपको इसके अंदर वीडियो चला के दिखाता हूँ, मेरा ये वीडियो चला के दिखाता हूँ, नहीं तो इसके अंदर कॉपीराइट क्लेम आ सकता है और स्ट्राइक भी आ सकता है। तो इसलिए मेरा जो वीडियो है यहाँ पे देखिए, ये वाला वीडियो को हम चलाएंगे, तो इसको अंदर मैं ओके किया।
इसके बाद आप किसी भी LCD LED TV के अंदर यूनिवर्सल बोर्ड इंस्टॉल कर पाओगे। और अभी जो मेरे पास टीवी है, आप देख सकते हो यहाँ पे मेरे पास पैनासोनिक का टीवी है। ये देख सकते हो एक पैनासोनिक का टीवी है जिसका पैनल नंबर है S T two one five one B zero one इसका नंबर है। तो अगर आपको किसी भी LCD LED TV के अंदर यूनिवर्सल बोर्ड इंस्टॉल करना है तो देख सकते हो फिलहाल अभी जो मैं इंस्टॉल करने जा रहा हूँ इसका नंबर है V S T fifty six U eleven point two. और इसके साथ साथ आपको जो
तो अभी जो आपको इस पैनल के अंदर मदरबोर्ड का नंबर आपको दिखा, वो मदरबोर्ड आपको उन सारे पैनल्स के अंदर लगाना होगा जो पैनल तेरह सौ छः साठ यानी कि नॉन एच डी और फुल एच डी रेजुलेशन के अलावा जितने भी पैनल्स होते हैं उसके अंदर आपको उस मदरबोर्ड को इंस्टॉल करना पड़ेगा। अगर आपका पैनल का रेजुलेशन चौदह सौ नौ सौ हो गया और आपने इस मदरबोर्ड को परचेज कर लिया, ये जो एंड्रॉयड मदरबोर्ड है, तो ये मदरबोर्ड आपके पैनल के अंदर सपोर्ट नहीं करेगा। तो उसके लिए आपको यू इलेवन जो मदरबोर्ड है उस मदरबोर्ड को आपको इस्तेमाल करना पड़ेगा आपने पैनल के अंदर, यानी कि laptop का जो पैनल है उसके अंदर कनेक्शन करने के लिए। दोस्तों ये सारे कनेक्शन करने के बाद आप एक फ्रेम के अंदर इसको असेंबल कर सकते हो। आप अपने हिसाब से फ्रेम को बना सकते हो, आप प्लाई के जरिए भी फ्रेम बना सकते हो, थ्री डी प्रिंटर के जरिए भी आप फ्रेम बना सकते हो, या अगर आपके पास कार्डबोर्ड है उसके जरिए भी आप फ्रेम बना सकते हो। उसके हिसाब से आप इस पैनल को असेंबल कर सकते हो। और एक दोस्तों आपको मैं बताना चाहूंगा कि ये जो हमारा मदरबोर्ड है, मदरबोर्ड का कवर भी मिल जाती है। तो अभी मेरे पास वो कवर जो है अवेलेबल नहीं है, तो जैसे ही अवेलेबल होंगे आपको अपना वेबसाइट के अंदर ऐड कर दूंगा। I think दोस्तों आपको ये वीडियो बहुत ही पसंद आया है। इस वीडियो को तो शेयर कीजिए दबा के, जिसके भी पास पुराना laptop है और उस laptop को टीवी में कन्वर्ट करना चाहते हो तो जल्दी उसके साथ शेयर कीजिए, ताकि उन लोगों को भी पता चले कि किस तरीके से बनाया जाता है, कौन-कौन सा पार्ट्स की जरूरत पड़ती है और वो सारे पार्ट्स आपको कहाँ से मिलेंगे। आपको हमारे वेबसाइट से ही मिल जाएंगे, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। सबसे बड़ी बात होती है दोस्तों कि ये हमारा एल वी डी एस केबल है, ये एल वी डी एस केबल आपको कहीं पे भी नहीं मिलेगा, मतलब आपको ऑनलाइन पे तो नहीं मिलेगा, अगर मिलेगा भी तो लगभग आपका जो पैसा होंगे वो डबल देना पड़ेगा, वो चाइनीज़ वेबसाइट से आपको मिलेंगे। लेकिन हमारे वेबसाइट से आपको बहुत ही कम कीमत के अंदर ये हमारा एल वी डी एस केबल आपको मिल जाएंगे। कोई भी किसी भी तरीके का एल वी डी एस है हमारे वेबसाइट से मिल जाएंगे। अगर आपका पैनल के हिसाब से एल वी डी एस नहीं मिल रहा है तो आप हमारे को मैसेज कर सकते हो कि हमें इस तरीके का एल वी डी एस चाहिए, अगर हो सके आपको उसको प्रोवाइड कराने की कोशिश करूंगा। चलिए दोस्तों और भी कुछ फंक्शंस और फीचर्स हम देख लेते हैं कि इस मदरबोर्ड के अंदर क्या क्या है। आप लोगों को सबसे पहला जो फीचर्स है ये दिखा दिया कि इसके अंदर इनबिल्ट वाईफाई का कनेक्शन भी आपको देखने को मिल जाएंगे। वाईफाई का फीचर्स, अगर आपके पास वाईफाई नहीं है, आप जो केबल के ज़रिए इसके अंदर कनेक्शन करना चाहते हो तो यहाँ पे इथरनेट केबल का भी आपको ऑप्शन दिया जाता है। आप डायरेक्टली यहाँ पे इथरनेट केबल को कनेक्शन करके भी आप जो अपना यूट्यूब है वो चला सकते हो। चलिए एग्जिट करते हैं और इसके अंदर गेम्स खेलने का भी बहुत सारे ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। तो चलिए हम प्रेस करेंगे होम को। यहाँ पे हमने होम को प्रेस किया और यहाँ पे स्मार्ट टीवी आ, आ चुका है, यानी कि ये हमारा स्मार्ट टीवी बन चुका है। और अगर आप इसके अंदर कोई भी अपना सेट टॉप बॉक्स कनेक्शन करना चाहते हो तो यहाँ पे देखिए दो एच डी एम आई पोर्ट है और एक ए बी कॉर्ड है, यानी कि ए बी जैक दिया हुआ है। तो आप यहाँ पे अपना सेट टॉप बॉक्स का भी कनेक्शन कर सकते हो। इसके लिए आप ये देखिए यहाँ पर सोर्स है, सोर्स को आप प्रेस करेंगे और सोर्स प्रेस करने के बाद A B H D M I one, H D M I two, A T B, यानी कि आप अपने केबल का कनेक्शन इस तरीके से कर सकते हो बहुत ही आसानी से। अगर आपके मन में इस वीडियो को लेकर किसी भी तरीके का सवाल या सुझाव है तो नीचे कमेंट करके हमें बता सकते हो। और अगर आप इसी इंफॉर्मेशन को इंग्लिश में पढ़ना चाहते हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में हमारा वेबसाइट का लिंक दिया हुआ है, ब्लॉग साइट का, जहां पे मैंने एक्सप्लेन करके रखा हूं कि आखिर ये कनेक्शन किस तरीके से किया जाता है, बाइंग लिंक सब कुछ आपको दिया हुआ है। तो हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए wish you all the best.